तो ये देखो प्यारे बच्चे, इस वाले सवाल को अगर देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि एक अपने पास वेव है, electric field of electromagnetic wave in a medium यहाँ पे दिया हुआ है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की जो इक्वेशन है y इज इक्वल टू यहाँ से वो 2.5 कॉस यहाँ से और 2 पाई इंटू टेन की पावर सिक्स टी और माइनस यहाँ से पाई इंटू टेन की पावर माइनस टू और यहाँ से x. This is the basically equation of a electric field, ठीक है ना। अब ये कहता है z में प्रोपोगेट नहीं कर रही है, x में प्रोपोगेट नहीं कर रही, y में प्रोपोगेट कर रही है, ठीक है। तो यहाँ से ई वाई तो और x, ठीक है ना। तो यहाँ से जो y और x में रिलेशन है, दिस इज y और x, तो यहाँ निगेटिव है, तो y is equal to A cos omega t और माइनस के एक्स में अगर फॉर्मेट में इक्वेशन रहती है तो वो जो वेव है प्यारे बच्चों, वो जो वेव है निगेटिव होता है तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस में, ये निगेटिव है तो ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जाती है, और अगर ये इधर जाती निगेटिव एक्स एक्सिस में तो y is equal to A sine omega t plus k x होता है, ठीक है ना। ये बात आपको समझ में आ रहा है, साइन या कॉस कुछ भी लिख दो। तो ये यहाँ से तुम देखोगे, इससे इस इसका कंपेयर करोगे तो जो फ्रीक्वेंसी आएगी ओमेगा, हाँ इसका इसका इससे कंपेयर करोगे, ये सेकंड इक्वेशन है और ये फर्स्ट जो गिवन है, इनका कंपैरिजन करोगे तो ओमेगा के प्लेस पे क्या है, ओमेगा की जो वैल्यू आ जाएगी टू पाई इंटू टेन की पावर सिक्स है और omega is equal to two pi frequency, तो टू पाई ने टू पाई को, तो फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू टेन की पावर सिक्स हर्ट्स यहाँ से मुझे मिल जाएगा। तो फ्रीक्वेंसी टेन की पावर सिक्स हर्ट्स यहाँ से मिल गया। साथ साथ वेव पॉजिटिव एक्स एक्सिस में, पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जा रही डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन, तो positive moving along the direction with positive X axis with frequency moving along the, ये मतलब ये ऑप्शन सही नहीं है, सी ये भी सही नहीं है, मतलब या तो ये सही है या तो ये सही है। तो अब यहाँ से देखोगे हमें लैम्डा भी निकालना पड़ेगा, वेवलेंथ निकालना है। तो वेवलेंथ निकालने का सिंपली है, यहाँ से के की वैल्यू दिया है, तो अगर कंपेयर करोगे तो यहाँ से जो के होता है प्रोपोगेशन टू पाई अपान लैम्डा होता है, और इसकी वैल्यू जो लैम्डा की जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ से लैम्डा वो आ जाएगी टू पाई अपान के, और यहाँ से टू पाई और के की वैल्यू यहाँ देखो पाई इंटू टेन की पावर माइनस टू है, तो पाई ने पाई को यहाँ ख़त्म कर दिया और टू और टेन की पावर टू मतलब ये आ जाएगा टू हंड्रेड मीटर लैम्डा आ जाएगा। तो ये जो है ए ऑप्शन गलत है, दैट इज यहाँ से बी ऑप्शन सही हो जाता है। This is the correct. Thank you.